हलो एमिनी वान! नमश्कार! हमारे यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं दोस्तों, शाश्त्रों के नुसार मक्र सकरांती का पर सूरी देव को समर्पित हैं सूरी के राशी परिवर्तन को ही सकरांती कहा जाता है जोतिश के नुसार सुर्य के धनु राशी से मक्र राशी पर जाना मक्र सक्रान्ती है इस समय सुर्य दक्षिनायन से उत्रायन होते हैं कुछ जगों पर मक्र सक्रान्ती को उत्रायन के नाम से भी जानते हैं इस दिन श्रान के बाद दानपुन के कारे करना बहुत ही शुमाना जाता है तो आज हम जानेंगे साल 2022 के मकर सक्रानती पर्व की सहिती थी पूजा का शुमोहुरत पूजा भी थी और साथ में जानेंगे कि इस दिन क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए तो वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों आपसे एक खास बाद अगर आप इस चैनल पर नए आई हैं और पहली बार आई हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल आइकन बटन प्रेस कर दीजे ताकि आने वाली वीडियो देख सकेंगे आप सबसे पहले और जिनोंने इस चैनल सब्सक्राइब कर दिया है यानि कि अपना प्यार इस चैनल को दिया है उनका दिल से आवाद बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों इसी तरह इस चैनल के साथ जुड़े रहेगा और अपना प्यार हमें देते रहेगा वीडियो को अंतितक जरूर देखेगा ताकि कोई भी जानकारी छूट न जाए क्योंकि दोस्तों आदिये दूरी जानकारी से पूरा लाग नहीं मिलता है इसलिए हमारे साथ अंतितक बने रहेगा तो आईए शुरू करते हैं दोस्तों वर्ष 2022 में मकर सक्रान्ती का परव 14 जनवरी शुक्रवार को पौश मार्श की शुक्रपक्ष की द्वादशी को मनाये जाएगा इस दिन सूर्य धनु राशी से निकल कर मकर राशी में परवेश करेंगे सूर्य जब एक राशी से दूसरी राशी में जाते हैं तो इस परिकर गिया को ही सक्रान्ती का जाता है मकर सक्रान्ती को सवी सक्रान्ती में अती महत्तपूर माना गया है मकर सक्रान्ती को खिचडी का परवी का जाता है मकर सकरांती पर शनान और दान का विशेश महत्व बताये गया है अईब जानते हैं मकर सकरांती का महत्व दोस्तों मकर सकरांती का पर्व देश भर में अलग-अलग नामों से मनाये जाता है मकर सकरांती पर सूर्य देव उत्राइन होते हैं ऐसे मालने जाता है कि इस दिन से ही रितू में परिवर्तन रारम हो जाते हैं मकर सकरांती से सरदी में कमी आने लगती है यानि कि शरद रितू के जाने का समय आरम हो जाता है और बसंत का बसंत रितू का आगमन शुरू हो जाता है मकर सकरांती के बाद ही दिन लंबे और रातें छोटी होने लगती है जोती शास्तर के अनुसाद मकर राशी के जो स्वामी है वो शनी देव है शनी सूर्य के पूत्र कहलाते है पिता पूत्र का संबंध होने के बाद भी पिता और पूत्र में नहीं बनती है यानि कि इनके आपस में संबंद मदूर नहीं माने जाते हैं इसके बाद भी सूर्य पूत्र की राशी में लगवग एक माह के लिए आते हैं और एक माह तक पिता पूत्र के घर में रहते हैं और मकर राशी में सूर्य का गोचर कई मामलों में शुब फल देने वाला माना गया है मकर सक्रान्ती पर शिनान और दान का विशेश महत्त बताया गया है मकर सक्रान्ती पर पवित्र नदी में शिनान करने को बहुत ही शुब माना जाता है इसके साथ ही दिन इस दिन म jut दान करने से आप अपने समर्थिक मताबिक दान पुन करें तो दान करने से सभी मनो काम नई पूर्ण होती है इस दिन खिचडी का दान बहुत ही पुन्य पर दान करने वाला माना गया है आई अब जानते हैं साल 2022 में मकर सक्रांती का शुब महुरत क्या है साल 2022 में मकर सक्रांती का पर्व 14 जनवरी शुकरवार की दिन मनाया जाएगा उत्राइन सक्रांती का जो उक्षन रहेगा वो 14 जनवरी शुकरवार दोपहर 2 बच की 43 मिनट पर है और मकर सकरांती का पुन्यकाल महुरत है 14 जन्वरी दोपहर 2 बच के 43 मिनट से शाम के 5 बच के 45 मिनट तक सकरांती महपुन्यकाल महुरत है 14 जन्वरी दोपहर 2 बच के 43 मिनट से शाम के 4 बच के 28 मिनट तक अईव जानते हैं मकर सकरांती की पूजविदी मकर सक्रांती के दिन गंगा शिनान करना पुर्णिकारी होता है इसलिए संभव हो तो इस दिन आप प्रातकाल उठकर किसी नदी, तलाब या शुद्ध जलासे में शिनान करें नहीं तो घर पर ही आप नहाने वाले जल में गंगा जल में लाकर के शिनान करें यानकि सूरी देव को जल का अर्गे देकर ओम सूरी आई नम इस मंतर का जाप करें शिनान के बाद दान जरूर करें आज के दिन विशेश कर खिचड़ी, आटा, उडद दाल, चावल और तिल के लड़ो का दान किया जाता है दोस्तु क्थाओं के अनुचार मकर सकरांती के दिन सूर्य अपने पूत्र शनी के घर आते हैं जिस कारण यह है यह जो त्युहार है पिता पूत्र के इस अनोखे मिलन का पर्तिग है कुछ जगों पर नई फसल और नई रितों के आगवन के तौर पर मकर सक्रांती मनाई जाती है मकर सक्रांती का दिन विशेश रूप से खिचड़ी बनाने, खाने और खिचड़ी का दान करने के लिए शुब माने जाता है इसलिए दोस्तों बहुत सी जगों पर इसे खिचड़ी भी कहते हैं इस पर्व के दोरान तिल और गुड से वने हुए लड़ू बनाने की परमपर है चावल को चंद्रमा और काली उड़द को शनी का परतीक माना जाता है ऐसा वाने जाता है कि मकर सकरांती पर खिचड़ी खाने से और दान करने से कुंडली में ग्रहों की स्थिति मजबूत होती है आई अब जानते हैं कि मकर सकरांती के दिन क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए दोस्तों मकर सक्रांती के दिन गंगा शिनान के बाद दान करना चाहिए इस दिन प्रात का शिनान के बाद सूर्य को जलका अर्गे दे और मकर सक्रांती पर तिल या तिल से बनी हुई चीज़ों का दान करें क्योंकि ऐसा करना शुब होता है इस दिन चावल और उड़ित की खिचड़ी बनाएं क्योंकि ऐसा माने जाता है धार्मिक मानेताओं के नुसार सूरी देव को खिचड़ी का भोग लगाने से सभी कश्टों से मुक्ति मिलती है अब जानते हैं कि सक्रांती के दिन क्या नहीं करें इस दिन यदि आपके घर कोई जरूरत बन व्यक्ति आए तो उसे खाली हाथ न लोटाएं खाली हाथ न जाने दे कुछ न कुछ उसे दान की वस्तो अवश्य ही दान कीजिएगा इस दिन शनान के बाद किसी भी चीज का सेवन ना करें यनकि शनान दान के बाद किसी चीज का सेवन करने चाहिए दान फुन करने से पहले किसी चीज का सेवन ना करें मकर सक्रांती के दिन तामसिक चीज़ें जैसे की लहसन प्याज का सेवन ना करें अलकोहल का सेवन ना करें मकर सक्रांती के दिन महिलाओं को बाल भी नहीं दोने चाहिए बाल दोने से बचना चाहिए तो दोस्तो ये थी मकर सक्रांती से जुड़ी एक खास जानकारी उमीद है आपको ये जानकारी पसंद आई होगी अगर आपको ये जान कर ये अच्छी लगी हो तो like के बटन को Прेस कर दीजे जी हां दोस्तों आपके like करने में पैसे खर्च नहीं होते हैं आपके like सी हमारा motivation अब होता है इसलिए आप like के बटन को प्रेस कर के जानकारी को इस वीडियो को अपनी फैमिली में अपने फ्रेंट्स में ज्यादा से ज्यादा शेर भी कर दीजी ताकि औरों को भी इससे लाप राप दो और अगर आपका कोई प्रश्ण है या कोई सुझाव है तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो देख सकेंगे आप सबसे पहले और वीडियो पंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद मिलेंगे नई जानकारी के साथ तक तक आप खुश रहें स्वस्त रहें अपना ख्याल रखें और अपनों का भी ख्याल रखेंगा जैश् हरी हर हर महादेव